दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की पहली खबर, बिहार में ठंड की दस्तक, सुबह और रात में सिहरन बढ़ी, गिरने लगा है तापमान। जी हां, बिहार में ठंड ने दस्तक देनी शुरू कर दी है। सुबह और रात के समय सिहरन बढ़ गई है। पिछले 24 घंटे में पटना समेत राज्य भर में मौसम शुष्क रहा। अधिकतम तापमान में दो से तीन डिग्री तक गिरावट देखी गई है। मौसम विज्ञान केंद्र पटना के अनुसार सुबह में सर्वाधिक तापमान खगड़िया में दर्ज किया गया है, जबकि न्यूनतम तापमान पटना में 19 डिग्री दर्ज किया गया है। अगली बड़ी खबर, तीन साल बाद आज लालू आ सकते हैं पटना, डॉक्टरों ने दी जर्नी की परमिशन, उपचुनाव में तेजस्वी की बढ़ेगी ताकत। जी हाँ, बिहार उपचुनाव में अब लालू प्रसाद की एंट्री की उम्मीद है। 24 अक्टूबर यानी आज शाम लालू पटना आ सकते हैं। जानकारी है कि लालू प्रसाद के डॉक्टरों ने उन्हें जर्नी करने की अनुमति दे दी है। हालांकि ऐन वक्त पर क्या होगा यह कहना थोड़ा मुश्किल है। लालू को किडनी हार्ट से जुड़ी गंभीर बीमारियां हैं। खबर है कि एयर इंडिया की फ्लाइट से रविवार को दोपहर दो बजे लालू पटना आएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि लालू इससे पहले तेज प्रताप यादव की शादी में 12 मई 2018 को पटना आए थे, यानी करीब तीन साल बाद लालू पटना आएंगे। खबर यह भी है कि लालू तारापुर और कुशेश्वर स्थान में सभा को संबोधित करेंगे। वे हेलीकॉप्टर से चुनाव प्रचार के लिए जाएंगे। अगली बड़ी खबर, आरजेडी कार्यालय में आया छह टन का लालटेन, राजस्थान से मंगाया गया, गुलाबी पत्थर से बना है, लालू जलाएंगे लौ। जी हां, आरजेडी कार्यालय में छह टन का लालटेन आ गया है। गुलाबी पत्थर से बना यह लालटेन राजस्थान से मंगाया गया है। मिली जानकारी के अनुसार तीन हिस्सों में इसे पटना लाया गया है। इसके लिए कार्यालय में एक छह फीट का बेसमेंट भी तैयार किया गया है। बताया जा रहा है कि लालू प्रसाद के आगमन के उपलक्ष्य में इस लालटेन को जलाया जाएगा। वह खुद इसकी लौ जला सकते हैं। आरजेडी अपने इस लालटेन को लोगों के सामने सरप्राइज की तरह लाना चाहती है, इसीलिए इसे कपड़ों से ढक कर रखा गया है। जहां लालटेन रखा गया है वहां तक किसी को जाने की अनुमति नहीं है। छह टन की लालटेन रखने के लिए छह फीट का बेसमेंट तैयार किया गया है। बड़ी खबर, बहाली की मांग के लिए अभ्यर्थी करेंगे प्रदर्शन, 27 अक्टूबर को ट्विटर पर चलाएंगे बीएसएससी वादा पूरा करो हैशटैग, एक से तीन नवंबर तक अनशन। जी हां, बिहार स्टाफ सिलेक्शन कमीशन प्रथम इंटर स्तरीय बहाली काउंसलिंग की मांग को लेकर अभ्यर्थी 27 अक्टूबर से विरोध प्रदर्शन शुरू करेंगे। 27 अक्टूबर को सुबह ग्यारह बजे से ट्विटर पर हैशटैग अभियान चलाया जाएगा, जिसका हैशटैग बीएसएससी वादा पूरा करो है। वहीं एक से तीन नवंबर तक सड़क पर अनशन के साथ आंदोलन करने की अभ्यर्थियों ने चेतावनी दी है। कैंडिडेट का कहना है कि बीएसएससी की मनमानी अब नहीं चलेगी। ट्विटर से लेकर सड़क तक छात्र आंदोलन करने को तैयार है। राष्ट्रीय छात्र एकता मंच के अध्यक्ष छात्र नेता दिलीप कुमार का कहना है कि 2014 में 13,120 पदों के लिए आई बीएसएससी प्रथम इंटर स्तरीय बहाली सात साल बाद भी पूरा नहीं हुई है। इससे छात्रों में काफ़ी आक्रोश है। कई परीक्षार्थियों ने बताया कि वे लोग काफ़ी परेशान है और निराश है। एक बार फिर से आंदोलन करने के लिए मजबूर है। अगली बड़ी खबर, बिहार में फिर बदल सकता है मौसम। अगले 24 घंटे में पूर्णिया, कटिहार, सुपौल सहित सात जिलों में हल्की बूंदाबांदी की संभावना। जी हाँ, मानसून के वापसी के बाद भी बिहार में हो रही बारिश अब खत्म हो गई है। पिछले 24 घंटे में बिहार के एक भी जिले में बारिश नहीं हुई है, लेकिन अभी भी कुछ जिलों में बारिश के आसार है। मौसम विभाग के अनुसार आने वाले 24 घंटे में सुपौल, अररिया, किशनगंज, मधेपुरा, सहरसा, पूर्णिया, कटिहार में एक या दो स्थानों पर हल्की बूंदाबांदी हो सकती है। बाकी इकतीस जिलों में मौसम पूरी तरह शुष्क रहेगा। उधर राज्य में खगड़िया में अधिकतम तापमान चौंतीस दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। मौसम विभाग का कहना है कि उत्तर दक्षिण ट्रप रेखा जो उत्तर प्रदेश के आसपास स्थित थी, वह चक्रवर्ती परिसंचरण से जुड़ी हुई थी, वह अब झारखंड से पूर्व छत्तीसगढ़ होते हुए गुजर रही है। यह समुद्र तल से तीन दशमलव एक किलोमीटर और चार दशमलव पाँच किलोमीटर तक फैली है। इसी कारण उत्तर पूर्व बिहार के एक या दो स्थानों पर हल्की बूंदाबांदी का पूर्वानुमान है। बड़ी खबर, बिहार में पिछले 24 घंटे में मिले 9 नए कोरोना संक्रमित। जी हाँ, बिहार में 9 नए कोरोना संक्रमित मरीजों की पहचान पिछले 24 घंटे के दौरान हुई। बत्तीस जिलों में नए संक्रमित की पहचान नहीं हुई है। पटना में सर्वाधिक चार और अररिया, गया, गोपालगंज, किशनगंज एवं मुजफ्फरपुर में एक एक नए कोरोना संक्रमित मरीज की पहचान की गई है। वहीं पिछले 24 घंटे में राज्य में एक लाख इकचालीस हजार सात सौ इकचालीस सैंपलों की कोरोना जांच की गई। इस दौरान संक्रमण दर शून्य रही। राज्य में तीन संक्रमित मरीज स्वस्थ हो गए और स्वस्थ होने की दर अंठानवे दशमलव छियासठ फीसदी रही। कोरोना संक्रमित किसी मरीज की मौत नहीं हुई है। वर्तमान में राज्य में कोरोना के 35 सक्रिय मरीज इलाजरत है। कोरोना के पहले व दूसरी लहर के दौरान अब तक राज्य में सात लाख छब्बीस हजार चौवन संक्रमित की पहचान हो चुकी है। बड़ी खबर, बिहार में 28 अक्टूबर व 7 नवंबर को चलेगा विशेष टीकाकरण अभियान। जी हाँ, तय उम्र के राज्य के सभी लोगों को तेजी से कोरोना का टीका देने को लेकर 28 अक्टूबर और 7 नवंबर को फिर विशेष अभियान चलेगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने टीकाकरण के इस अभियान को पूरी तैयारी रखने का निर्देश दिया है। पदाधिकारियों को कहा गया है कि डोर टू डोर सर्वे के दौरान चिन्हित किए गए बचे हुए लोगों का टीकाकरण तेजी से कराए, साथ ही एक बार फिर से सर्वे करा ले ताकि कोई भी व्यक्ति कोरोना टीका लेने से वंचित न रहे।
बड़ी खबर, बिहार में होगी फिल्मों की शूटिंग, नई नीति जल्द लेकर आ रही है सरकार, नवंबर में होगा बाल फिल्म महोत्सव। जी हाँ, बिहार में फिल्मों की शूटिंग को बढ़ावा देने के लिए नई फिल्म नीति का प्रारूप जल्द तैयार किया जाएगा। इसमें ऐसी व्यवस्था होगी कि एक जगह आवेदन देने पर शूटिंग से लेकर सुरक्षा तक की सारी व्यवस्था हो जाए। शनिवार को बिहार राज्य फिल्म विकास एवं वित्त निगम लिमिटेड की प्रबंध निदेशक वंदना प्रेयसी के साथ स्थानीय फिल्म कलाकारों की बैठक में यह निर्णय लिया गया है। वंदना प्रेयसी ने बताया कि नवंबर में बाल दिवस के मौके पर राज्य सरकार द्वारा बाल फिल्म महोत्सव का आयोजन किया जाएगा। उन्होंने कलाकारों को बिहार में फिल्म की शूटिंग करने के लिए आमंत्रित किया है और कहा है कि पिछले दिनों गया में शूटिंग का प्रस्ताव आया था, जिसे महज एक दिन में अनुमति दी गई है। सुरक्षा के लिए स्थानीय पुलिस प्रशासन को भी पत्र लिखा गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार के सभी जिलों में खुलेगा ओबीसी कन्या आवासीय plus two school, smart class, modern lab, library और जिम की भी होगी व्यवस्था। जी हाँ, बिहार में ओबीसी वर्ग की लड़कियों को बेहतर शिक्षा मुहैया कराने के लिए सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। सरकार राज्य के सभी जिलों में ओबीसी कन्या आवासीय प्लस टू स्कूल खोलने जा रही है। यह स्कूल ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा के होंगे। इन स्कूलों में ओबीसी वर्ग की लड़कियों को पढ़ाई के लिए न सिर्फ बेहतर सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएगी, बल्कि प्रत्येक विद्यालय में smart class, modern lab, library और जिम की व्यवस्था होगी। कंप्यूटर लैब की स्थापना होगी और वाईफाई सुविधा भी दी जाएगी। आपको बता दें कि हाल ही में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा दिए गए निर्देश पर अमल करते हुए पिछड़ा और अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग ने डीपीआर पावर प्रेजेंटेशन तैयार किया है। इसका प्रेजेंटेशन शीघ्र ही मुख्यमंत्री के समक्ष किया जाएगा। पावर प्रेजेंटेशन से पहले डीपीआर पर अगले सप्ताह विभागीय समीक्षा होगी। विभाग से मिली जानकारी के अनुसार अड़तीस ओबीसी कन्या प्लस टू विद्यालय की स्थापना होने पर आने वाले खर्च का आकलन तकरीबन 114 करोड़ सैंतीस लाख रुपए है। बड़ी खबर, नीतीश सरकार गिराएंगे तेजस्वी, कुशेश्वर स्थान में बोले दो सीट जीतकर खेला करेंगे क्योंकि ज्यादा का अंतर नहीं है। बिहार के मुख्य विपक्षी दल आरजेडी पिछले साल विधानसभा चुनाव हारने के अगले दिन से ही दावा कर रही है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व वाली एनडीए सरकार अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाएगी। नीतीश की सरकार कभी भी गिर सकती है। एक नहीं बल्कि कई मौकों पर बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव के छोटे बेटे और बिहार के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव यह कह चुके हैं। तेजस्वी ने एक बार फिर इस बात को दोहराया है। उन्होंने यह दावा किया है कि विधानसभा की दोनों सीटों पर उपचुनाव जीतकर वह खेला कर सकते हैं। तेजस्वी ने जनसभा में कहा कि सरकार और विपक्ष में ज्यादा का अंतर नहीं है, इसलिए हम ताकत मांगने आए हैं।
अगली बड़ी खबर, कम होगी पटना से दिल्ली की दूरी, मार्च तक पूरा हो जाएगा फोर लेन प्रोजेक्ट का एक हिस्सा। जी हाँ, पटना के लोगों का अब सड़क मार्ग से दिल्ली जाना आसान हो जाएगा। बक्सर आरा राष्ट्रीय राजमार्ग चौरासी पर बक्सर से कोइलवर के बीच फोर लेन सड़क निर्माण का काम तेजी से चल रहा है और अगले साल मार्च महीने तक निर्माण कार्य भी पूरा हो जाएगा। वैसे तो काम इस साल ही पूरा हो जाना था, लेकिन कोरोना महामारी की दूसरी लहर की वजह से काम की रफ्तार धीमी पड़ गई थी। बड़ी खबर, बिहार में हेलमेट सीट बेल्ट के साथ सभी जिला में चला प्रदूषण एवं परमिट जांच अभियान। जी हां, हेलमेट सीट बेल्ट के साथ शनिवार को सभी जिलों में वाहन के परमिट प्रदूषण एवं इंश्योरेंस जांच अभियान चलाया गया। इस दौरान कुल चौदह सौ सतहत्तर वाहनों की जांच की गई, जिसमें मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के उल्लंघन पर 310 वाहनों पर जुर्माना लगाया गया। आपको बता दें कि यह अभियान पटना सहित सभी जिलों में परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल के निर्देश पर जिला परिवहन पदाधिकारी एमवीआई और ईसीएसआई द्वारा चलाया गया। अभियान के दौरान विभिन्न नियमों के उल्लंघन में 50 वाहनों को जब्त करने की कार्रवाई गई। वहीं बिना हेलमेट लगाए 145, बिना परमिट के बासठ वाहनों पर जुर्माना लगाया गया। परिवहन सचिव ने लोगों से अपील की है कि अपने वाहनों का थर्ड पार्टी इंश्योरेंस अनिवार्य रूप से करा ले। सभी वाहनों का थर्ड पार्टी कराना अनिवार्य है। बिना थर्ड पार्टी इंश्योरेंस के वाहन चलाते पकड़े जाने पर जुर्माने के तौर पर दो हज़ार रुपया लिया जाएगा तथा दूसरी बार पकड़े जाने पर चार हजार रुपया जुर्माना देना पड़ेगा। बड़ी खबर, बिहार वासियों की जेब होगी ढीली, राज्य में 31 अक्टूबर से बढ़ जाएंगे ब्रेड और पाव के रेट। जी हाँ, बिहार में ब्रेड पाव की कीमतें एक बार फिर से तय की गई है। बेकरी एसोसिएशन ऑफ बिहार की बैठक में नई दरों को 31 अक्टूबर से पूरे बिहार में लागू करने का निर्णय लिया गया है। आपको बता दें कि झारखंड और यूपी के अनुसार कीमत तय। बिहार में ब्रेड की कीमतों में दो से पाँच रुपए के बीच इजाफा किया गया है। सुपर प्रेस ब्रेड के कंपनी हेड के के सिंह ने कहा कि बिहार में ब्रेड की कीमतों को बढ़ाने के पहले यूपी, बंगाल और झारखंड में ब्रेड की कीमतों को भी देखना पड़ता है।
पहली खबर, बिहार में दिवाली पर नहीं होगी आतिशबाजी, बिहार के इन जिलों में पटाखा बिक्री पर रोक, एनजीटी का आदेश।
जी हाँ, पिछले साल नवंबर माह में बिहार के चार शहरों में प्रदूषण की अत्यधिक मात्रा के कारण उन्हें अटेटमेंट टाउन की श्रेणी में रखा गया है। इन चार शहरों में पटाखा बिक्री पर पूरी तरह से रोक लगा दी गई है। इन शहरों में मुजफ्फरपुर, पटना, गया व हाजीपुर शामिल है। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी कि एनजीटी ने यह आदेश जारी किया है। इसके आलोक में बिहार राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने सभी डीएम व एसपी को पत्र लिखकर निर्देश दिया है। अधिकारियों को दिए गए निर्देश में कहा गया कि पिछली दीपावली के समय इन शहरों के वायु प्रदूषण स्तर का अध्ययन किया गया था। इसमें पाया गया कि दीपावली के समय हवा में पीएम दस, PM two point five, SO two, NO two के अलावा हानिकारक धातुओं की मात्रा एकदम से बढ़ जाती है। इनमें आर्सेनिक, लेड, निकेल आदि प्रमुख है। इनकी मात्रा हवा में इतनी अधिक हो जाती है कि हवा मानक के अलावा सभी प्राणियों के लिए घातक हो जाता है।
और अंत की बड़ी खबर, दिवाली और छठ पूजा में गया से नई दिल्ली के बीच चलेगी फेस्टिवल स्पेशल, जाने टाइम टेबल। जी हाँ, पूजा के दौरान यात्रियों की भीड़ के मद्देनजर सासाराम, भभुआ रोड, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन के रास्ते गया और नई दिल्ली के मध्य फेस्टिवल स्पेशल ट्रेन का परिचालन किया जाएगा। ट्रेन संख्या zero one six seven eight New Delhi Gaya festival special का परिचालन 25 अक्टूबर से 19 नवंबर तक सप्ताह में दो दिन प्रत्येक सोमवार एवं शुक्रवार को किया जाएगा। इसी तरह ट्रेन संख्या zero one six double seven Gaya New Delhi festival special 26 October से 20 नवंबर तक प्रत्येक मंगलवार एवं शनिवार को चलेगी। इस ट्रेन के सभी कोच आरक्षित श्रेणी के होंगे।
आज के लिए आपका सवाल, आपके अनुसार कन्हैया कुमार के आने के बाद क्या कांग्रेस बिहार में उपचुनाव जीत पाएगी या नहीं? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।